स्टूडेंट्स देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री इस क्वेश्चन को करने के टू मेथड्स हैं okay number one unitary method से और नंबर टू डायरेक्ट मेथड है। तो नंबर वन पहले मैं आपको यूनिटरी मेथड से बताता हूँ, ठीक? तो इसका जो फ़र्स्ट मेथड है, वो है आपका यूनिटरी मेथड ठीक है? यूनिटरी मेथड अब देखिए बच्चों, यहाँ क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है उसने आपको कि almirah का जो सोल्ड प्राइस है, यानी कि सेल प्राइस आपको दिया हुआ है, ठीक? सेल प्राइस है 5225 यानी कि उसको कितने में सेल किया जाता है? 5225 में सेल किया जाता है, लेकिन कब सेल किया जाता है? जब इसके ऊपर 5 परसेंट का डिस्काउंट हो चुका है, ठीक? तो आपको इसका मार्क प्राइस बताना है, यानी कि इसका मार्क प्राइस कितना है, मतलब इसके देखो ये almirah है इस तरीके से, ठीक? और almirah के ऊपर एमपी, एमपी का मतलब कितने का टैग लगा हुआ था वो आपको बताना है, कितने रुपए का टैग लगा हुआ था वो आपको बताना है। After the discount of five percent ये इतने रुपए का बेच दिया जाता है, यानी कि सेल प्राइस आपको दिया हुआ है। क्या दिया है? एसपी, एसपी का मतलब सेल प्राइस, सेल प्राइस कितना है? Rupees five thousand two hundred twenty five. Okay students, अब देखो यूनिटरी मेथड में आप ये सोच लो, मैं आपको बताता हूं, यूनिटरी मेथड में ये सोचो आप कि भाई अगर इसका मार्क प्राइस कितना होता, रुपीज हंड्रेड होता, मान लो भाई यूनिटरी मेथड में हमेशा हम सौ रुपए लेके चलते हैं, ठीक? तो यूनिटरी मेथड में हमने सोचा कि भाई अगर, अगर इसका मार्क प्राइस कितना होता, अगर ये अलमारी या almirah सौ रुपए की होती मान लो, ठीक? तो if, if marked price is rupees, is rupees hundred, let us say कि भाई मार्क प्राइस का कितना है, रुपीज हंड्रेड है, देन, देन इसका सेल प्राइस कितना हो जाता, तो इसका सेल प्राइस कितना होता बच्चों, तो इसका सेल प्राइस होता नाइन्टी फाइव। इतने तो आप समझदार हो भाई, सौ रुपये का सामान है, फाइव परसेंट के डिस्काउंट के बाद कितने का मिलेगा आपको, नाइन्टी फाइव का, ठीक है ना, सौ रुपये। इसीलिए तो हम लोग अज्यूम करते हैं अपने मन में कि इसका मार्क प्राइस कितना है, सौ रुपये। सौ रुपये इसीलिए हम लेके चल रहे हैं क्योंकि सौ रुपये का फाइव परसेंट निकालना बहुत ईजी है। सौ रुपये का फाइव परसेंट रुपीज़ फाइव होता है, तो सौ रुपये का सामान है, फाइव परसेंट का डिस्काउंट है, मतलब क्या होगा, पाँच रुपये इसमें से छोड़ दिए जाएंगे, ठीक है ना, यही बात तो है, ठीक। तो इसका मतलब अगर इसका मार्क प्राइस सौ रुपये होता तो इसका सेल प्राइस कितना होता, पाँच रुपये इसमें से माइनस कर दो तो इसका सेल प्राइस होता ninety five, means rupees ninety five, ठीक। अब इसी बात को आप ऐसे भी लिख सकते हो, कैसे, ये रुपीज लिखा हुआ मैंने, ठीक है। आप इसी बात को ऐसे भी लिख सकते हो कि इसका जो सेल प्राइस है वो नाइन्टी फाइव है, कब, जब इसका मार्क, जब इसका मार्क प्राइस कितना है, रुपीज हंड्रेड है ना भाई, इसका सेल प्राइस कितना है, रुपीज नाइन्टी फाइव है, ठीक। तो sale price is rupees ninety five when, when, when the, when the marked price, when the marked price is equals to rupees hundred. ऐसा भी तो लिख सकते हो ना कि इसका जो सेल प्राइस है वो नाइन्टी फाइव रुपीज है, कब, जब इसका मार्क प्राइस कितना है, हंड्रेड रुपीज है। इसी बात को हम उल्टा फुल्टा करके बता सकते हैं, ठीक। अब सुनो, तो अगर इसका सेल प्राइस कितना होता, अगर इसका सेल प्राइस कितना होता, रुपीज, यूनिटरी मेथड लगाओ, अगर इसका सेल प्राइस कितना होता, रुपीज वन होता है ना, नाइन्टी फाइव को वन करो, तो अगर इसका सेल प्राइस रुपीज वन होता तो, तो तो इसका मार्क प्राइस कितना होता? Sale price is rupees one, then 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 its then its mark price is given by, अब बच्चों ध्यान चेक करो, सेल प्राइस अगर 95 है तो मार्क प्राइस कितना है, रुपीज़ हंड्रेड है। तो सेल प्राइस अगर वन होगा तो मार्क प्राइस कितना होगा, ये 95 आके इधर डिवाइड लगा देगा, ठीक। तो रुपीज़ हंड्रेड बाय नाइन्टी फाइव, तो इसका मार्क प्राइस इतना होता। अब सुनो बच्चों, लेकिन इस क्वेश्चन की जो ओरिजिनल सिचुएशन है वहाँ पे सेल प्राइस कितना दिया हुआ है, 5225। तो बस आपकी बात बन गई कि भाई अगर वन रुपीज सेल प्राइस होता तो मार्क प्राइस इतना होता, तो अगर सेल प्राइस इतना है तो मार्क प्राइस कितना होगा, ठीक। So if sale price is rupees this, अगर सेल प्राइस है कितना 5225, then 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 its mark price will be, अब बताओ भाई वन रुपये है अगर सेल प्राइस तो मार्क प्राइस इतना है, तो इतना अगर सेल प्राइस होगा तो मार्क प्राइस कितना होगा, इसको उठा के 5225 से भाई वन पार्ट में इतना है तो इतने पार्ट में कितना होगा, इसको उठा के वहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है ना। सो अभी इसका डायरेक्ट मेथड भी मैं आपको बताता हूँ, ठीक है ना। और अगर आपने हमारे वीडियोस स्टार्टिंग से फॉलो करे होंगे इस चैप्टर के, तब तो कोई दिक्कत ही नहीं, आप खुद ही क्वेश्चन बना सकते हो, ठीक है। तो इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड डिवाइडेड बाई, ये सब कुछ मैं पढ़ा चुका हूँ NCERT के एग्जाम्पल्स में इंट्रोडक्शन देते टाइम, ठीक है। तो इसका प्लेलिस्ट आप स्टार्टिंग से फॉलो करो, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। हंड्रेड अपॉन नाइन्टी फाइव, अब देखो ये आके इधर मल्टीप्लाई कर देगा, है ना, फाइव टू टू फाइव। बस अब कुछ करना नहीं है बच्चों, इसको सॉल्व कर लीजिए, ठीक। तो इसको सॉल्व करते हैं, सबसे पहले ये जा रहा है फाइव से, ठीक। तो देखो फाइव वन ज़ा फाइव होता है, फोर जाएगा तो फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, करेक्ट। फिर यहाँ से देखिए बच्चों, फाइव टेन ज़ा होता है फिफ्टी, टू जाएगा इसके पास तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, टू जाएगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। जिसको नहीं पता है इसको उठा के बच्चों रफ वर्क में आप डिवाइड लगा लीजिए, करेक्ट, ओके। तो ये कुछ ऐसी कंडीशन यहाँ पर हमारे पास हो गई, ठीक है स्टूडेंट्स। अब ये 19 यहाँ से कितने टाइम्स जाएगा ये हम थोड़ा सा गेस लगा लेते हैं यहाँ पे, ओके। तो क्या ये जाएगा बच्चों फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, ठीक है, चलो आओ डिवाइड लगा के देख लेते हैं, वन ज़ीरो फोर फाइव, करेक्ट, और डिवाइडेड बाय नाइनटीन, ठीक, वन ज़ीरो फोर फाइव को नाइनटीन से डिवाइड करते हैं तो कितने टाइम जाएगा लगभग ये, ओके ये जाएगा बच्चों अप्रॉक्स फाइव टाइम जाएगा, ओके स्टूडेंट्स। तो फाइव इंटू नाइनटीन ये आ जाएगा कितना नाइन्टी फाइव, ठीक। तो फोर्टीन माइनस फाइव कितना होता है बच्चों, नाइन होता है, और यहाँ से वन कैरी चला गया तो टेन की जगह यहाँ नाइन हो जाएगा, नाइन माइनस नाइन कुछ नहीं बचेगा, और यहाँ से हम फाइव कॉपी करेंगे, ठीक, फिर से फाइव टाइम जाएगा, कितना आ जाएगा नाइन्टी फाइव, ये लीजिए। तो इस तरीके से अगर आप वन ज़ीरो फोर फाइव को नाइनटीन से डिवाइड करोगे कितना आएगा फिफ्टी फाइव, ठीक। सो नाइनटीन वन ज़ा नाइनटीन और नाइनटीन को फिफ्टी फाइव से मल्टीप्लाई करने पर कितना आता है वन ज़ीरो फोर फाइव, इसलिए यहाँ पर क्या बचा फिफ्टी फाइव। अब फिफ्टी फाइव को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करो, नीचे वन बचा है उसका कोई मतलब है नहीं, तो यहाँ से आ जाएगा कितना हंड्रेड इंटू फिफ्टी फाइव Hundred into fifty five कितना हो जाएगा बच्चों? Rupees fifty five into hundred five five double zero. तो जो almirah है उसका जो मार्क प्राइस है वो कितना है? Rupees five thousand five hundred. Okay students, तो ये आपका आंसर आ गया यहाँ पे। ठीक है, मैं इसको कहीं पे लिख देता हूँ। सो जो इसका मार्क प्राइस है बच्चों वो कितना है? रुपीज़, ये आंसर है आपका। ठीक है स्टूडेंट्स, कितना है? रुपीज़ फाइव फाइव डबल ज़ीरो। ठीक, ये आपका आंसर आ गया यूनिटरी मेथड से। ठीक, पहले इसको अच्छी तरीके से कर लीजिए, फिर अभी मैं आपको डायरेक्ट मेथड भी बता देता हूँ। नोट कर लीजिए बच्चों, मैं आपको इसका डायरेक्ट मेथड भी बताता हूँ। नोट कर लें फटाफट, वीडियो पॉज करके नोट करिए बच्चे, नोट करिए, कर लिया। चलो अब देखो बच्चों, यहाँ से हम क्या करेंगे, इसका डायरेक्ट मेथड आपको बताते हैं। ठीक, और डायरेक्ट मेथड में बच्चों अगर आपने हमारे वीडियोस देखे हैं, नहीं देखे हैं तो कोई बात नहीं है, मैं आपको फॉर्मूला बताता हूँ। हमने आपको पढ़ाया था बच्चों कि डिस्काउंट परसेंट कितना होता है। डिस्काउंट परसेंट का फॉर्मूला मैंने आपको पढ़ाया था। Discount percent is given by, question में डिस्काउंट परसेंट दे रखा है ना, डिस्काउंट परसेंट कैसे निकालते थे हम? Discount percent is given by discount divided by mark price, marked price into hundred. Okay students, और एक और फॉर्मूला मैंने आपको पढ़ाया था, NCERT में ही सब कुछ पढ़ाया गया है। डिस्काउंट कैसे निकाला जाता था याद करिए, discount is equals to mark price minus sale price. ठीक है, क्या मैं पूरा लिख दूं यहाँ पे? डिस्काउंट इज इक्वल्स टू क्या होता था आपका? Marked price minus sale price. ओहो भाई जगह बहुत छोटी पड़ रही है, वन सेकेंड बच्चों, ये वाला फॉर्मूला आपको मैं अलग से याद दिलाना चाहता हूँ। <coughs> मैंने आपको पढ़ाया था कि भाई डिस्काउंट इज इक्वल्स टू क्या होता था बच्चों? Mark price, marked price minus sale price, याद आया? ठीक है, ये चीज़ हो गई। ठीक है, अब देखो ऐसा मैंने आपको क्यों बताया, क्योंकि बच्चों ध्यान से चेक करो, डिस्काउंट परसेंट कितना दिया है, फाइव परसेंट। ठीक, तो यहाँ डिस्काउंट परसेंट की जगह आप न्यूमेरिकल वैल्यू रखोगे, बस यहाँ पे कितना है, फाइव है, तो यहाँ हमने फाइव रखा, is equals to discount percent की जगह कितना परसेंट है, फाइव परसेंट, तो फाइव रख देंगे। और ये जो डिस्काउंट लिखा है, डिस्काउंट की जगह डिस्काउंट का फॉर्मूला लिख दो। क्या है डिस्काउंट की जगह? डिस्काउंट की जगह आप लिखोगे mark price minus sale price. तो ये वाले डिस्काउंट की जगह आपने क्या लिखा, मार्क प्राइस, एमपी का मतलब mark price minus sale price, okay, और डिवाइडेड बाय नीचे क्या एमपी, एमपी का means market price, mark price, ठीक है, इनटू में हंड्रेड, ओके, ये हो गया। अब देखिए बच्चों, अब मार्क प्राइस को एक्स अज्यूम कर लो, let, let the Mark price be small x, ठीक। माना कि मार्क प्राइस कितना है, रुपीज़ एक्स है, कितना है, रुपीज़ एक्स है, ओके। सो मार्क प्राइस को हम लोग कितना अज्यूम कर लेंगे, रुपीज़ एक्स, ठीक। चलो तो यहाँ से आ जाओ, five is equals to mark price की जगह आप कितना रखोगे, एमपी की जगह रुपीज़ एक्स, ठीक। और बस यही एक्स की वैल्यू आपको यहाँ पे निकालनी होगी, ठीक है स्टूडेंट्स। तो मार्क प्राइस की जगह आपने एक्स रखा, माइनस सेल प्राइस क्वेश्चन में दिया है कितना, फाइव टू टू फाइव, तो एस पी, एस पी का मतलब सेल प्राइस की जगह आपने रखा फाइव टू टू फाइव, ठीक। उसके बाद नीचे मार्क प्राइस की जगह फिर से हम रखेंगे rupees x, x x cancel मत कर देना, ये linear equation in one variable का क्वेश्चन है, आप पढ़ के आए होगे linear equation in one variable starting के चैप्टर में पढ़ाया था, इंटू में हो गया हंड्रेड, ओके। चलिए बहुत बढ़िया, ओके स्टूडेंट्स। अब यहाँ से हमको एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो एक्स की वैल्यू निकालनी है, अगर आप ध्यान चेक करेंगे बच्चों, ठीक। सो इस पूरे में एक्स डिवाइड कर रहा है यहाँ पे, तो एक्स इधर आएगा तो क्या करेगा, मल्टीप्लाई करेगा। अगर आपको अभी भी नहीं समझ में आ रहा है तो आप एक काम करोगे, multiplying by x on both side. हमने क्या किया, लेफ्ट में भी एक्स से मल्टीप्लाई किया और राइट में भी एक्स से मल्टीप्लाई किया। किसी इक्वेशन में बोथ साइड सेम वेरिएबल से मल्टीप्लाई करने पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक। लेफ्ट में भी एक्स से मल्टीप्लाई किया, राइट में भी एक्स से मल्टीप्लाई किया, ठीक। इससे क्या फायदा है, इससे फायदा ये वाला एक्स एक्स कट जाएगा तो यहाँ से नीचे वाला एक्स गायब हो जाएगा और five into x five x हो जाएगा ये, ठीक, इज इक्वल्स टू में। अब ध्यान से चेक करो, यहाँ पे बच जाएगा x minus five two two five और इंटू में क्या बचा, हंड्रेड, ठीक है ना, ये हो गया। अब यहाँ से बच्चों linear equation in one variable बन जाएगी, कैसे बन जाएगी उसको आप सॉल्व कर लोगे। देखो ये हो गया five x is equals to, ये हंड्रेड आके अंदर मल्टीप्लाई करेगा, hundred into x hundred x, तो हंड्रेड एक्स और माइनस हंड्रेड को यहाँ इसमें मल्टीप्लाई करोगे फाइव टू टू फाइव में तो कितना आएगा, five two two five double zero, okay, ऐसा आ गया, ठीक है स्टूडेंट्स। चलो अब नेक्स्ट स्टेप में चलो इस इक्वेशन को हम कॉपी कर लेते हैं, कितना है five x is equals to hundred x minus hundred x minus five two two five double zero. अब देखो ये नेगेटिव है तो इसको लेफ्ट में लेके आओ तो पॉजिटिव हो जाएगा, यानी कि फाइव एक्स और plus five two two five double zero is equals to में क्या बचा, हंड्रेड एक्स बचा, है ना, ओके भाई ये लेफ्ट में आ गया ना, तो हंड्रेड एक्स बचा राइट में। अब ये वाले फाइव एक्स को राइट में लेके जाओगे, करेक्ट, तो यहाँ से क्या आ जाएगा five two two five two two five double zero is equals to ये हंड्रेड एक्स राइट में और ये प्लस फाइव एक्स है, इधर पॉजिटिव का फाइव एक्स है, उधर जाएगा नेगेटिव हो जाएगा, minus five x, correct, okay, sorry I am very sorry. Now यहाँ से आ जाएगा five two two five double zero is equals to hundred x minus five x कितना होता है, नाइन्टी फाइव एक्स, तो ये हो गया आपके पास नाइन्टी फाइव एक्स, यानी कि ninety five x is equals to Five two two five double zero, okay. अब यहाँ से एक्स की वैल्यू निकाल लो, तो अगर एक्स की वैल्यू निकाल लोगे तो 95 मल्टीप्लाई उधर जाके डिवाइड कर देगा, ठीक। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, five two two five double zero और 95 एक्स में मल्टीप्लाई कर रहा था, इधर आके डिवाइड कर देगा। आपने linear equation in one variable तो पढ़ी होगी, है ना, एक्स की वैल्यू निकालना आपने सीखा होगा, ये आ गया। ओके स्टूडेंट्स, अब करना कुछ नहीं है, यहाँ पे आप डिवाइड लगाओ, ठीक है ना। तो डिवाइड लगाओगे अगर आप, ठीक, तो स्टूडेंट्स आप डायरेक्ट भी इसको कर सकते हो, या चलो मैं आपको डायरेक्ट करके दिखा देता हूँ, ठीक। Five two two five double zero को हमको डिवाइड लगाना है किससे, 95 से, ठीक, 95 से। तो 95 फाइव ज़ा फाइव टाइम जाएगा, कितना जाएगा, फाइव इंटू नाइन्टी फाइव करो कितना आता है, ninety five into five, five five ज़ा कितना होता है बच्चों, ट्वेंटी फाइव, टू जाएगा, फाइव नाइन जा forty five plus two forty seven, ठीक, फोर सेवेंटी फाइव आ जाएगा, जो कि फाइव ट्वेंटी टू से छोटा है, फोर सेवेंटी फाइव। उसके बाद ट्वेल्व माइनस फाइव कितना होता है, सेवन, यहाँ बचेगा वन, यहाँ से वन कैरी लेंगे, इलेवन माइनस सेवन फोर, और फोर यहाँ फोर बचेगा, फोर माइनस फोर कुछ नहीं बचेगा यहाँ पे। यहाँ से हम कॉपी करेंगे फाइव को। ओके स्टूडेंट्स, ठीक, ओके सही है। देखो यहाँ आप एक काम और कर सकते हो, कुछ बच्चे यहाँ कंफ्यूज हो जाएंगे ना, तो मैं एक बात आपको बताता हूँ। देखो ये जो x की वैल्यू है, इसको पहले आप क्या लिख लोगे वापस से, five two two five into में hundred by five two two five double zero को five two two five into में हंड्रेड कर दिया, और डिवाइडेड बाय कितना है, नाइन्टी फाइव। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, x is equals to five two two five divided by ninety five, ठीक। इन दोनों को सॉल्व कर लेंगे, जो आंसर आएगा इंटू में हंड्रेड बचा रहेगा, इसको हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक। So five two two five divided by ninety five कर लीजिए सबसे पहले, five two two five divided by ninety five, ठीक है, कितने टाइम जाएगा, फाइव टाइम्स जाएगा। ओके, सो अभी अभी मैंने आपको करके दिखाया था बच्चों, फाइव को नाइन्टी फाइव से मल्टीप्लाई करोगे फोर सेवेंटी फाइव आता है, ट्वेल्व माइनस फाइव यहाँ सेवन आ जाएगा, यहाँ वन बचेगा, वन कैरी लेंगे, eleven minus seven four, four minus four यहाँ कुछ नहीं बचेगा, यहाँ से फाइव कॉपी कर लेंगे, फिर से फाइव टाइम जाएगा, ninety five into five four seventy five, और यहाँ फाइव माइनस फाइव ये सब कुछ नहीं बचेगा, यहाँ रिमाइंडर जीरो, तो कितना आ गया फिफ्टी फाइव, ठीक। तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, x is equals to, ये कितना आ गया आपका, ये आ गया आपके पास कितना फिफ्टी फाइव, ठीक है ना। नाइन्टी फाइव से हमने डिवाइड लगाया फाइव टू फाइव को फिफ्टी फाइव और इंटू में हंड्रेड बच गया, ये देखिए। तो यहाँ से आ जाएगा x का value fifty five into hundred, fifty five hundred, ये लीजिए रुपीज़ फिफ्टी फाइव हंड्रेड आ गया। और x था क्या, x था आपका मार्क प्राइस, ठीक है ना। मार्क प्राइस को आपने x अज्यूम किया था, तो इस तरीके से मार्क प्राइस आपका फिर से कितना आ गया, रुपीज़ फिफ्टी फाइव हंड्रेड। तो करने के बच्चों दो दो मैथड है यहाँ पे, ठीक है ना, जो भी आपको पसंद आप कर सकते हो। ये रहा आपका फर्स्ट पेज और ये रहा आपका बच्चों सेकंड पेज। ओके स्टूडेंट्स, तो कर लीजिए इसको।